Hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. So today we will talk about how to install Angel One application on your laptop and PC. आपके पास कोई भी विंडोज़ हो, विंडोज़ सेवन हो, विंडोज़ एट हो, विंडोज़ टेन हो, विंडोज़ इलेवन हो, सभी में आप लोग एंजल वन एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं। कैसे करेंगे पूरा डिटेल में इस वीडियो में हम बात करेंगे। So first of all please subscribe my YouTube channel and press the bell icon. जैसे कि देखिए, अगर हम माइक्रोसॉफ्ट स्टोर ओपन करते हैं ना गाइस, और यहाँ पे अगर हम सर्च करते हैं एंजल वन, ठीक है, यहाँ पे अगर हम एंजल वन सर्च करते हैं तो आप देख पाएंगे कि आपको एंजल वन यहाँ पे देखने को कहीं पर भी नहीं मिलता, ठीक है। ओके, देख सकते हैं आप लोग एंजल वन एप्लीकेशन आपको माइक्रोसॉफ्ट स्टोर में देखने को नहीं मिलती है। और हमने विंडोज़ के लिए डाउनलोड करने का भी सोचा, बट कहीं पर भी हमें एप्लीकेशन देखने को नहीं मिली, because ये आपको विंडोज़ में अवेलेबल नहीं मिलती, ठीक है। अब विंडोज़ में अवेलेबल नहीं मिलती, बट कोई बात नहीं, इसके लिए आपको जो है जैसे कि ये जो एप्लीकेशन एंजल वन वो काम करती है एंड्रॉयड फ़ोनों में और इस आईफोनों में, ठीक है, एंड्रॉयड और आईफोन आईओएस में काम करती है। तो हम यहाँ पे एंजल वन को भी इंस्टॉल कर सकते हैं। उसके लिए आपको सबसे पहले ब्लू स्टैक को डाउनलोड करना पड़ेगा। इसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, ठीक है। ब्लू स्टैक ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जिसके माध्यम से आप लोग जो एंड्रॉयड की एप्लीकेशंस होती है, आईओएस की एप्लीकेशंस होती है, उन्हें आप लोग यूज़ करेंगे, ठीक है। तो हमने ब्लू स्टैक यहाँ पे ओपन कर लिया। Then हम यहाँ पे सर्च पे क्लिक करेंगे। देख सकते हैं आप लोग कि गूगल टाइप का आपको इंटरफेस यहाँ पे देखने को मिलता है, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग सर्च करेंगे एंजल वन, एंजल वन, देखिए Angel One stock mutual fund यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। हम सिंपल इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा इंस्टॉल फ्रॉम गूगल प्ले, ठीक है। तो हम सिंपल इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो है ये जो हमारा डाउनलोड है, मतलब डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा एंजल वन, और हम सिंपल इसको यहाँ पे इंस्टॉल करके भी यूज़ कर सकते हैं। देखते स्टार्टिंग ब्लू स्टैक्स एंड हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं यहाँ पे। और अगर आप ब्लू स्टैक यूज़ करते हैं ना गाइस, तो आपका जो पीसी लैपटॉप रहता है उसका मिनिमम रैम फोर जी बी तो होना चाहिए, ठीक है, तो ही आपके पीसी में ये प्रॉपर तरीके से काम करेगा। अब यहाँ पे जो है ब्लू मतलब एंजल वन एप्लीकेशन जो है यहाँ पे गूगल प्ले स्टोर में हमें शो हो रही है। अब जैसे कि हम मोबाइल में कैसे इंस्टॉल करते हैं उस तरीके से आप लोग यहाँ पे मोबाइल में भी इंस्टॉल कर पाएंगे, ठीक है। सिंपल आपको इंस्टॉल पे क्लिक करना है, आपका जो एप्लीकेशन रहेगा वो इंस्टॉल यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। तो ये सबसे आसान तरीका है अगर आपको एंजल वन एप्लीकेशन को यूज़ करना है तो अपने पीसी में, ओके। एंड ब्लू स्टैक जो एप्लीकेशन होता है इसका लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा अगर आपको उसे यूज़ करना है तो, ठीक है। क्योंकि यहाँ से आप लोग जितनी भी एंड्रॉयड एप्लीकेशन होती है उन्हें आप लोग बिना किसी दिक्कत के यूज़ कर पाएंगे, ठीक है। तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जैसे मैं यहाँ पे डाउनलोड कैसे करेंगे वो भी मैं आपको बता देता हूँ, जिससे आपको आसानी होगी। तो देखिए, जब आप लोग लिंक पे क्लिक करेंगे ना तो आपको इस टाइप का इंटरफेस शो होगा, ठीक है। आपको डाउनलोड ब्लू स्टैक टेन पे क्लिक करना है, तो सिंपल आपके पीसी में डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा और आप इसको इंस्टॉल करके यूज़ कर पाएंगे, ठीक है। सो टॉपिक इस कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.